नमो तस्से भगवतो अरहतो सम्मा संबुद्धस्य। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बौद्ध धर्म के एक विषय पर चर्चा करने वाले हैं और इस विषय का नाम है धम्म व्यवहारिकता क्या है, यानी कि धम्म का व्यवहारिक स्वरूप क्या है। आइए इस प्रश्न को सरल भाषा में समझ लेते हैं। तो दोस्तों, सरल भाषा में यह प्रश्न कुछ इन शब्दों में है कि बौद्ध धर्म का जो व्यवहारिक स्वरूप है वह क्या है, यानी कि धम्म का व्यवहारिक स्वरूप कैसा होता है। दोस्तों, ये तीन चार प्रश्न एक ही प्रश्न है और इस प्रश्न से आशय है कि धम्म को हम व्यवहारिक रूप में किस रूप में अपनाएं, यानी कि आम जीवन में मनुष्य ऐसा क्या-क्या करे कि वह भगवान बुद्ध के धार्मिक उपदेशों का उपयोग करके दुखों को दूर कर सके और सुख की प्राप्ति कर सके। तो दोस्तों, बुद्ध धर्म को अपने रोजमर्रा के जीवन में अपनाने के लिए हमें बौद्ध धर्म की कुछ बातों को समझना होगा और इन्हें समझने के लिए हम सबसे पहले जान लें कि धम्म व्यवहारिकता के दो प्रमुख आधार स्तंभ होते हैं। इनमें से पहला प्रमुख आधार स्तंभ है कि समाज में एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति के साथ संबंध होना चाहिए। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम धम्म व्यवहारिकता के पहले इसी स्तंभ के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। इसलिए दोस्तों, विषय वस्तु एवं उसके ऊपर होने वाली चर्चा को आप ध्यान से सुनें और समझने की कोशिश भी करें। दोस्तों, धम्म व्यवहारिकता के अंतर्गत यह बहुत ज़रूरी है कि एक मनुष्य का दूसरे मनुष्य के साथ मैत्री भाव रहे। दोनों व्यक्तियों का आपस में बहुत अच्छा संबंध होना चाहिए। ऐसा होने पर ही आपको सुख की अनुभूति होगी। लेकिन अगर एक मनुष्य दूसरे मनुष्य के साथ कटुता की भावना रखता है, दुश्मनी की भावना रखता है एवं उसके प्रति द्वेष की भावना रखता है, जलन और ईर्ष्या की भावना रखता है एवं दूसरों की चुगली करता है, दूसरे के यहाँ चोरी वगैरह करता है, पर स्त्री पर नज़र रखता है एवं शराब वगैरह व्यसन करता है, समाज में किसी भी मनुष्य के साथ हिंसा करता है और इस तरह से ऐसा व्यक्ति दूसरों के साथ असहयोग की भावना रखता है। यानी कि दोस्तों, ऐसा मनुष्य मैत्री भाव नहीं रखता है और न ही मैत्री की भावना से दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार करता है। परिणाम स्वरूप दोस्तों, ऐसे मनुष्य के आसपास के लोग, उसके सगे संबंधी, उसके परिवार के लोग, उसके ऑफिस के लोग, उसकी जान पहचान वाले लोग सभी उससे असंतुष्ट रहने लगते हैं। वे सब ऐसे मनुष्य की उपेक्षा करने लगते हैं। अब ऐसे मनुष्य को सुख की अनुभूति कैसे हो सकती है? दोस्तों, कुछ लोग बौद्ध धर्म की दीक्षा तो ले लेते हैं, लेकिन भगवान बुद्ध के दीक्षा के अंतर्गत जो उपदेश ग्रहण करने के लिए कहा जाता है, उन्हें वह सुन तो लेता है, लेकिन बुद्ध धर्म के भगवान बुद्ध के उन उपदेशों के प्रति वचनबद्ध नहीं होता। भगवान बुद्ध के धम्म में पंचशील और अष्टांगिक मार्ग ही बुद्ध धम्म की दीक्षा देते समय हर व्यक्ति को सुनाए जाते हैं और अपने जीवन में अनुसरण करने के लिए बौद्ध धम्मी मनुष्य को कहा जाता है। लेकिन कुछ व्यक्ति बौद्ध धम्म की दीक्षा लेकर बौद्ध धम्मी तो बन जाते हैं, फिर भी उनका व्यवहार दूसरों के साथ तनिक भी अच्छा नहीं होता है। जबकि दोस्तों, एक बौद्ध धम्मी इंसान का दूसरे लोगों के साथ बहुत ही अच्छा व्यवहार होना चाहिए। लेकिन बौद्ध धम्मी व्यक्ति जब दूसरों से द्वेष करता है, दूसरों का उपहास उड़ाता है या दूसरों से कटुता, दुश्मनी एवं ईर्ष्या की भावना रखता है, शराब पीता है, व्यसन करता है एवं पर स्त्री पर नज़र रखता है, तो उसके आसपास के लोग उससे असंतुष्ट रहने लगते हैं। फिर वो परिवार के लोग हो सकते हैं, दोस्त हो सकते हैं, समाज के लोग हो सकते हैं या फिर ऑफिस के लोग भी हो सकते हैं। अब ये सभी लोग ऐसे बौद्ध धम्मी इंसान का खूब मजाक उड़ाते हैं, उसकी हर कदम पर उपेक्षा करने लगते हैं, उसका खुलेआम उपहास करने लगते हैं। यानी कि दोस्तों, यहाँ पर आप इस बात को अच्छी तरह समझ लें कि ऐसे व्यक्ति के अंदर जरा भी मैत्री भावना नहीं थी और उसने बौद्ध धर्म को अंगीकार करने के बाद भी बुद्ध धर्म के उपदेशों को अपने जीवन में नहीं अपनाया। समाज में रहने वाले अपने आसपास के सभी लोगों के साथ गलत व्यवहार किया और सभी से गलत व्यवहार करने के कारण उसके आसपास एक नकारात्मक ऊर्जा वातावरण में चारों तरफ फैल गई।
जिसके कारण उसे भी उसके आसपास के लोगों ने मैत्री की भावना से नहीं देखा, उसकी उपेक्षा की, उसका उपहास किया। क्योंकि दोस्तों, बौद्ध धर्मी होने के बावजूद यह व्यक्ति अपने ही उद्देश्य से भटक गया था और इस व्यक्ति ने तो पहले ही दीक्षा तो ले ली, लेकिन बौद्ध धर्म के पहले उपदेश को भी समझा ही नहीं। यही नहीं, भगवान बुद्ध के पंचशील के अंतर्गत आने वाले किसी भी उपदेश को नहीं समझा और न ही अपने जीवन में अपनाया। इसलिए उसने इन उपदेशों के आधार पर अपना जीवन जीना सीखा ही नहीं और न ही अपने आसपास के लोगों के साथ मैत्री व्यवहार करना सीखा। अब दोस्तों, अभी तक हमने जाना कि एक बौद्ध धर्मी व्यक्ति जब बौद्ध धर्म के उपदेशों के साथ वचनबद्ध नहीं होता है और उन उपदेशों को अपने जीवन में अपनाता नहीं है, दूसरों के साथ गलत अमैत्रीपूर्ण व्यवहार करता है, तो परिणाम स्वरूप ऐसे व्यक्ति को मैत्री की भावना की अनुभूति बिल्कुल नहीं होती है। अब दोस्तों, मैत्री की भावना अपनाने के लिए और अपने आसपास के लोगों के साथ अच्छा संबंध बनाने के लिए हम इसके विपरीत दूसरे पहलू को देखते हैं। ऐसे व्यक्ति को क्या करना चाहिए जिसे अभी तक मैत्री भावना की अनुभूति नहीं हुई है, क्योंकि उसने अपने आसपास के लोगों के साथ गलत व्यवहार किया। तो दोस्तों, ऐसे व्यक्ति को मैत्री की भावना की अनुभूति अनुभव करने के लिए उसे सुआचरण अपनाना होगा।
भगवान बुद्ध के दीक्षा में दिए गए उपदेशों के प्रति सच्चाई से वचनबद्ध होना होगा और पंचशील में दिए गए उपदेशों को अपने जीवन में अपनाना होगा। अपने आसपास के दूसरे लोगों के साथ जो वह दुराचार करता था तो दुराचार की जगह उसे सदाचार करना होगा। उसे एक धम्मधारी सदाचारी बनकर समाज में सभी के साथ मैत्री भावना से व्यवहार करना होगा। दोस्तों, हर किसी धम्मधारी के लिए यह बहुत जरूरी है कि वह दूसरों के प्रति व्यवहारिक बने, समाज में दुखी लोगों की सेवा करे और इस तरह बीमार दुखी लोगों की सहायता करे। दूसरे दुखी लोगों की चिंता भी करना सीखे एवं उनके दुख दर्द में भागीदार भी बनना सीखे। अगर एक बौद्ध धर्म की दीक्षा लेने वाला इंसान ऐसा नहीं करता है, अपने आसपास के लोगों के साथ गलत व्यवहार करता है, तब उसकी ऐसे लोग उपेक्षा करने लगते हैं, उसकी हंसी बनाने लगते हैं, कहने लगते हैं कि यह तो बौद्ध धर्मी क्या हो गया, सब कुछ भूल गया। बौद्ध धर्मी बनकर तो इसने हम सभी लोगों को एक किनारे कर दिया। अब ऐसे लोगों के द्वारा उस बौद्ध धर्म अपनाने वाले व्यक्ति के साथ कड़वाहट भरे संबंध बन जाते हैं। तो बौद्ध धर्म के इंसान को चाहिए कि वह मैत्री की भावना से परिपूर्ण होकर लोगों के साथ अच्छा व्यवहार करे और अपने और उनके बीच के कड़वाहट भरे व्यवहार को पूर्ण रूप से मैत्रीपूर्ण व्यवहार में अपनी कोशिशों से बदल दे। दोस्तों, दूसरों के साथ कड़वाहट भरे संबंधों को मैत्रीपूर्ण संबंधों में बदलने के लिए मैं आपको एक उदाहरण सुनाती हूँ। यह उदाहरण सुनने के बाद आपके लिए ऐसा करना बहुत आसान हो सकता है।
एक बार जब भीमराव अंबेडकर जी अपने घर पर शाम के समय बैठे हुए थे तो उस समय अचानक से बारिश होने लगी। उनका नौकर सुदामा बोला कि साहब, आज तो बारिश का मौसम हो गया है, पकोड़े बनाऊं? बाबा साहब ने उसे कह दिया कि बना लो भाई पकोड़े। सुदामा जब पकोड़े बनाकर प्लेट में लेकर आए तो बाबा साहब के एक सलाहकार जो उनके साथ 25 साल तक बराबर रहे, सोहनलाल शास्त्री जी भी उनके पास आ चुके थे और वह भी उनके साथ प्लेट में से पकौड़े खाने लगे। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर एवं सोहनलाल शास्त्री बारिश के मौसम में पकौड़ों का आनंद ले रहे थे। उसी समय में बाबा साहब का गेट कीपर किसी कामवश बाबा साहब के पास आया। बाबा साहब ने उसे बोला कि पकौड़े खा लो और पकौड़ों की प्लेट उसकी तरफ को बढ़ा दी। वह गेट कीपर व्यक्ति आनंद लेते हुए बाबा साहब के प्लेट में से पकौड़े खाने लगा। तभी सोहनलाल शास्त्री जी ने बाबा साहब को बोला, अरे भाई भीमराव अंबेडकर, तुम तो देश के पहले कानून मंत्री हो गए हो अब। ये तो गेट कीपर है, इसे तुम अपनी प्लेट में से पकौड़े खिला रहे हो, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। बाबा साहब ने उन्हें जवाब देते हुए कहा, मुझे उस गेट कीपर के साथ पकौड़े क्यों नहीं खाना चाहिए? क्या वह एक इंसान नहीं है? बाबा साहब का जवाब सुनकर सोहनलाल शास्त्री बिल्कुल चुप हो गए।
तो दोस्तों, आपने निश्चित रूप से बाबा साहब के इस उदाहरण से मैत्री की भावना को सीखा होगा। आशा है आप अपने जीवन में मैत्री की भावना को अपनाएँगे और दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार करेंगे। दोस्तों, हमारी जुबान और उसकी तहजीब बहुत अच्छी होनी चाहिए। हमारी तहजीब ही हमारे दूसरों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध अच्छे बनाती है और तहजीब अच्छी हो, इसके लिए यह बहुत ज़रूरी है कि एक बौद्ध धम्मी पुरुष सत्य और मधुर एवं स्पष्ट बोलना सीखे। बौद्ध धम्मी इंसान की मन की कल्पनाएँ भी बहुत सुंदर और मृदु होनी चाहिए। उसके मुँह से निकलने वाला एक एक शब्द बहुत सुंदर और मृदु होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों, जब किसी मनुष्य के मधुर स्वर होंगे तभी तो उसके दूसरों के साथ मधुरता पूर्ण संबंध बनेंगे। यह सब कुछ समझने के लिए एकदम सीधा सीधा ही है। दूसरों के साथ अगर हम कटुतापूर्ण व्यवहार करेंगे तो हमारा स्वभाव भी कटुता से भरा हुआ बन जाएगा। झूठ एवं छल कपट को अपनाएँगे तो भी हमारा स्वभाव खराब बन जाएगा। और ऐसे कामों को करने के लिए जैसा आप सोचोगे वैसा ही आप आगे करोगे और जैसा करोगे वैसा ही आपका स्वभाव सबको नजर आएगा। इसलिए दोस्तों, एक बौद्ध धम्मी इंसान को अच्छा अच्छा सोचकर अपने संबंध को अच्छा बनाना ही चाहिए। अगर आपकी वाणी बहुत मृदु है, उसमें मधुरता है, तो आपका स्वभाव भी सुंदर यानी कि निर्मल रहेगा। अगर आपके शब्दों की व्याख्या उत्कृष्ट होगी, सुंदर होगी, आपके शब्द स्पष्ट और अच्छे होंगे तो आपकी सामाजिक व्यवहारिकता भी अच्छी होगी।
इसलिए दोस्तों, अगर आप बौद्ध धार्मिक हैं तो भगवान बुद्ध के द्वारा दिए गए दीक्षा के समय पर पंचशील उपदेशों को कंठस्थ करें। उनके प्रति पूर्ण रूप से वचनबद्ध होकर उनको अपने जीवन में अपनाएं और उनके अनुरूप ही अपने आसपास के लोगों के साथ मृदु और मधुर व्यवहार करें। दूसरों के दुखों को दूर करने की कोशिश करें और उन्हें सुख प्रदान करने की हर संभव कोशिश करें, क्योंकि दोस्तों, आपकी वाणी की मधुरता एवं आपके स्वभाव की निर्मलता, सुंदरता आपके संबंधों को मधुर बना करके ही रहेगी और सभी लोग आपको खुशी से बौद्ध धम्मी बोलने लगेंगे, क्योंकि वे सब आपकी बौद्ध धार्मिक व्यवहारिकता से सुखी हो जाएंगे, उनका कल्याण हो जाएगा। क्योंकि अब आप बौद्ध धर्म के व्यवहारिक स्वरूप को अपनाकर दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार कर रहे हैं, उनके सुख दुख को समझ रहे हैं, बांट रहे हैं। ऐसा करने की वजह से आपको सुख की अनुभूति होगी। आपके आसपास के लोग आपकी मैत्री भावना को महसूस करेंगे, जिससे आपको भी मैत्री की भावना का आभास होगा और आपका जीवन भी सुखमय बन जाएगा। तो दोस्तों, यह था बौद्ध धर्म का व्यवहारिक स्वरूप। आशा है आपको यह विषय वस्तु और इसके बारे में विस्तृत जानकारी जो मैंने इस वीडियो के अंतर्गत दी है पसंद आएगी और आप अपने जीवन में भगवान बुद्ध के उपदेशों से अवश्य वचनबद्ध होंगे और उन्हें अपने जीवन में धम्म व्यवहारिकता के रूप में अपनाएंगे। दोस्तों, धम्म व्यवहारिकता का स्वरूप यह विषय वस्तु और चर्चा पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल को तो अवश्य ही सब्सक्राइब कर लें।
क्योंकि इस चैनल पर भगवान बुद्ध से संबंधित बहुत सुंदर सुंदर जानकारियों के वीडियोज आते रहते हैं। दोस्तों, चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद। पंचांग नमस्कार। बुद्धं नमामि, धम्मं नमामि, संघं नमामि। साधु साधु साधु।